Hello everyone, TikLES academy YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम projection of straight line ये टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे और आज हम projection of straight line का थर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। वैसे इसके पहले ऑलरेडी हमने projection of straight line के दो प्रॉब्लम्स लिए थे और उसके भी पहले हमने projection of straight line के कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ रूल्स बताए थे और उसी के साथ साथ engineering drawing के नंबर ऑफ टॉपिक्स हमने इसके पहले स्टडी किए थे। तो अगर आपने इसके पहले के सभी प्रॉब्लम्स और सभी टॉपिक्स अगर नहीं स्टडी किए हैं तो आज के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको इसके पहले के सभी टॉपिक्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज हमें projection of straight line का थर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए, a line PQ 80 mm length has its end P 30 mm above HP and 25 mm in front of VP. Line makes an angle of 30 degree to HP and 45 degree to VP. Draw the projection of line. तो क्वेश्चन आपके सामने है और ये प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए भी हम वही रूल्स का यूज करेंगे जो हमने फर्स्ट लेक्चर में बताए थे। तो चलिए सबसे पहले गिवन डाटा लिखते हैं। कोई भी projection of straight line का प्रॉब्लम सॉल्व करते समय आपको गिवन डाटा लिखना जरूरी है। तो गिवन डाटा लिखते हैं हम। तो चलो गिवन डाटा में देखते हैं क्या क्या आएगा। गिवन डाटा, तो देखिए क्वेश्चन हम रिपीट यहां पढ़ेंगे और देखेंगे क्या क्या दिया है। क्वेश्चन में लिखा है a line PQ 80 mm length. Line मतलब ट्रू लेंथ, ये हमने बताए थे, तो ये हम लिखेंगे true length that is 80 mm। True length 80 mm हमने लिख दिए। अब हम क्वेश्चन को आगे पढ़ेंगे। क्वेश्चन में आगे लिखा है its end P is 30 mm above HP and 25 mm in front of VP. Its end P is 30 mm above HP. Above माने XY line के ऊपर ड्रॉ करना है और उसमें डैश लगाना है। पॉइंट का रिलेशन अगर HP के साथ है तो उसमें डैश लगाओ और अगर पॉइंट का रिलेशन VP के साथ है तो उसमें डैश मत लगाओ। पॉइंट अगर अबव HP है तो XY line के ऊपर ड्रॉ करो और उसमें डैश लगाओ। पॉइंट अगर इन फ्रंट ऑफ VP है तो XY line के नीचे ड्रॉ करो और उसमें डैश मत लगाओ। तो चलो यहां पे देखते हैं। क्वेश्चन में लिखा है point is 30 mm above HP, it means हम यहां लिखेंगे P dash 30 mm above HP। और आगे बढ़ेंगे तो यहां 25 mm in front of VP, इसमें डैश नहीं रहेगा, पॉइंट P है। 25 mm IFO माने in front of VP, above HP in front of VP है, इसका मतलब ये जो लाइन है ये क्वाड्रेंट 1 में है। तो यहां पे हम इसको फर्स्ट क्वाड्रेंट में लेके सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन में आगे लिखा है line makes an angle of 30 degree to HP and 45 degree to VP। मतलब लाइन का एंगल HP के साथ और VP के साथ दिया है। लाइन यानी ट्रू लेंथ, ट्रू लेंथ यानी लाइन, तो लाइन का एंगल दिया है 30 डिग्री टू HP, यानी ही ट्रू लेंथ का एंगल दिया है 30 degree to HP। True length ऊपर भी बनता है, ट्रू लेंथ नीचे भी बनता है। ऊपर जो ट्रू लेंथ होता है उसका एंगल होता है थीटा और नीचे जो ट्रू लेंथ होता है उसका एंगल होता है फाई।
तो यहाँ पे ट्रू लेंथ का एंगल यानी लाइन का एंगल दिया है 30 डिग्री टू HP, मतलब थीटा है 30 डिग्री, और 45 डिग्री टू VP मतलब फाई है 45। तो हम यहां लिखेंगे थीटा that is 30 degree और यहां पे फाई लिखेंगे that is 45 degree. Given data में इतना 5 डाटा हो गया। तो चलिए ये गिवन डाटा का यूज करके हम यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। गिवन डाटा आपके सामने है और देखते हैं गिवन डाटा से कैसे बनेगा। और ये प्रॉब्लम ड्रॉ करने के लिए हम वही रूल्स का यूज करेंगे जो हमने स्टार्टिंग में बताए थे। तो ये डायग्राम का यूज करके हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे आप अगर प्रॉपरली चेक करेंगे तो एक रेफरेंस लाइन आपको दिखाई दे रहा है, एक्स वाई लाइन, उसके ऊपर आपको दो लाइंस दिखाई दे रहे हैं जो कि है फ्रंट व्यू और ट्रू लेंथ, और उसके नीचे भी आपको दो लाइंस दिखाई दे रहे हैं जो कि है टॉप व्यू और ट्रू लेंथ। और इसी टाइप का हमें ये प्रॉब्लम भी यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो उसका गिवन डाटा आपके सामने है। तो चलो सबसे पहले रेफरेंस लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि बिना रेफरेंस लाइन के प्रॉब्लम नहीं बनेगा। तो सबसे पहले हमें रेफरेंस लाइन ड्रॉ करना है, it means X Y line. तो आइए हम रेफरेंस लाइन बनाते हैं। तो ये देखिए ये बन रहा है reference line, it means X Y line. हम यहां लिखेंगे XY। और अब सबसे पहले यहां पे एक वर्टिकल प्रोजेक्टर ड्रॉ करो। प्रोजेक्टर ड्रॉ करना जरूरी है। पहला प्रोजेक्टर हमेशा perpendicular to X Y and faint होना। फेंट ड्रॉ करने के लिए आप 4H number का पेंसिल यूज करो। तो ये हमने एक प्रोजेक्टर ड्रॉ कर लिए और ये पहले प्रोजेक्टर पे हमें क्या करना है, पॉइंट P का front view top view show करना है। देखिए पॉइंट P यहां दिया है 30 mm अबव HP, मतलब XY line से ऊपर। तो XY line से ऊपर हम यहाँ पे पॉइंट शो करेंगे, XY line से ऊपर 30 mm। तो ये हमने शो करे पॉइंट P 30 mm ऊपर XY line के, और यहाँ पॉइंट P लिखा है 25 mm in front of VP। तो यहाँ पे हम पॉइंट P लेंगे that is 25 mm। तो ये हमने ले लिए पॉइंट P। अच्छा, पॉइंट कितना ऊपर है कितना नीचे है उसका डायमेंशन आपको लिखना पड़ेगा। डिस्टेंस आपको लिखने से मार्क्स आपको फुल आएंगे। तो देखिए डायमेंशन आपको हमेशा लिखना है। तो ये हम लिखेंगे पॉइंट 30 mm अबव HP है और यहां लिखेंगे 25 mm इन फ्रंट ऑफ VP है। तो ये हमने यहां पे डायमेंशन लिख दिए। और अब हम यहां पे थीटा और फाई अप्लाई करेंगे। थीटा क्या होता है, तो सबसे पहले हम थीटा अप्लाई करेंगे। थीटा अप्लाई करेंगे, थीटा मतलब क्या, तो थीटा मतलब ऊपर के ट्रू लेंथ का एंगल। देखिए यहाँ पे जो ऊपर का ट्रू लेंथ है उसका जो एंगल है वो है थीटा, और जो नीचे का ट्रू लेंथ है उसका एंगल है फाई। It means यहाँ पे देखिए थीटा और फाई जो दिया है वो हमें दोनों के दोनों यहाँ अप्लाई करना है। थीटा हमें ऊपर यहाँ पे शो करना है और फाई हमें यहाँ पे नीचे शो करना है। तो चलिए उसके लिए हम एक काम करेंगे, सबसे पहले P dash से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो और P से भी एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, क्योंकि ऊपर का एंगल हमें P dash से यहाँ पे लेना है, इसलिए हम ऊपर एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे और P से भी हम एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे parallel to X Y. It means हम यहाँ पे लोकस बनाएंगे। और अब यहाँ पे ऊपर एंगल शो करो 30 डिग्री का और नीचे एंगल शो करो 45 डिग्री का। तो ये देखिए हमने प्रोटेक्टर लिए और यहाँ पे ऊपर 30 डिग्री का एंगल शो करेंगे और नीचे 45 डिग्री का एंगल शो करेंगे।
तो ये एंगल शो हो गया। और अब यहाँ पे उसकी लाइंस बनाएंगे और उसी के साथ साथ यहाँ पे ट्रू लेंथ जो दिया है वो भी हम उसके ऊपर शो करेंगे। ट्रू लेंथ दिया है 80 mm, तो हम क्या करेंगे, ये 30 डिग्री वाली लाइन पे, 30 डिग्री वाली लाइन पे हम क्या करेंगे, ट्रू लेंथ भी यहाँ पे हम शो करेंगे। लाइन बनाने के साथ साथ हम यहाँ पे ट्रू लेंथ भी शो करेंगे। तो ये हमने ट्रू लेंथ यहाँ पे शो कर रहे हैं और यहाँ पे भी नीचे 45 डिग्री वाली लाइन पे भी आप ट्रू लेंथ शो करेंगे और यहाँ पे नेमिंग दे देंगे। तो ये है Q1 dash और ये है Q1। तो ये ट्रू लेंथ हमने शो किए, ये हम इसके ऊपर लिख लेंगे TL और इसके ऊपर भी हम लिख लेंगे TL। और यहाँ पे हमने एंगल लिए थे 30 डिग्री, तो यहाँ पे हम शो करेंगे एंगल that is 30 degree का। ये आपको एंगल वगैरह सब कुछ शो करने का, उससे आपको मार्क्स अच्छे मिलेंगे। और नीचे का एंगल है 45 डिग्री का, तो ये भी आप शो करेंगे यहाँ एंगल that is 45 degree. और अब फाइनली गिवन डाटा जहां तक कंप्लीट हो गया। देखिए गिवन डाटा में जो कुछ भी लिखा था वो हमने यहाँ पे अटेम्प्ट कर लिए। सबसे पहले हमने P dash और P यहाँ पे शो किए, then यहाँ पे थीटा और फाई वो भी हमने शो किए, और ट्रू लेंथ था वो भी हमने शो किए। देखिए कोई भी projection of straight line का प्रॉब्लम ड्रॉ करते समय आपको टोटल 4 लाइंस ड्रॉ करना है। उसमें ऊपर का फ्रंट व्यू, नीचे का टॉप व्यू और दोनों ट्रू लेंथ, ऐसी टोटल 4 लाइंस होती है। 4 लाइंस में से 2 लाइंस यहाँ पे ड्रॉ हो गई, ऊपर का ट्रू लेंथ और नीचे का ट्रू लेंथ ड्रॉ हो गया। अब हमें फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट चाहिए, तो फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स हमें शो करना है। It means हमें बी डैश और बी ऐसे पॉइंट शो करना है जो कि फ्रंट व्यू और टॉप व्यू के पॉइंट्स है। ये तो ट्रू लेंथ का पॉइंट है, ये जो है जैसा यहाँ पे B1 dash है वैसा यहाँ पे Q1 dash है, और जैसा यहाँ पे B1 है वैसा यहाँ पे Q1 है। It means ये ट्रू लेंथ के पॉइंट है। हमें ट्रू लेंथ के पॉइंट के बाद हमें अब फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट शो करना है। तो फ्रंट व्यू टॉप व्यू का पॉइंट कहां शो करना, तो ये जो ट्रू लेंथ का पॉइंट है उसी के लेफ्ट साइड में फ्रंट व्यू का पॉइंट होगा और ये ट्रू लेंथ के लेफ्ट साइड में टॉप व्यू का पॉइंट होगा, क्योंकि हमने रूल बताए थे कि फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स हमेशा ट्रू लेंथ के पॉइंट के लेफ्ट साइड में होता है, ट्रू लेंथ का पॉइंट हमेशा राइट साइड में होता है। देखिए ये जो ट्रू लेंथ का पॉइंट है, ट्रू लेंथ का पॉइंट हमेशा राइट साइड में होता है और फ्रंट व्यू और टॉप व्यू का पॉइंट हमेशा लेफ्ट साइड में होता है। तो बोलने का ये मतलब है कि यहाँ पे हमें एक लोकस ड्रॉ करना है, उसको हम कहेंगे लोकस ऑफ बी डैश, और यहाँ पे भी हम एक लोकस ड्रॉ करेंगे लोकस ऑफ बी, जो कि पैरेलल टू XY रहेगा। बी डैश और B1 dash, it means true length और फ्रंट व्यू का पॉइंट एक हॉरिजॉन्टल लेवल पे है और यहाँ पे भी ट्रू लेंथ और टॉप व्यू का पॉइंट एक हॉरिजॉन्टल लेवल पे है। तो ऐसी हॉरिजॉन्टल लेवल हमें यहाँ पे सबसे पहले ड्रॉ करनी पड़ेगी। It means हमें यहाँ पे लोकस पहले ड्रॉ करना पड़ेगा पैरेलल टू XY। तो ये देखिए हमने ऊपर भी एक लोकस ड्रॉ कर लिए पैरेलल टू XY और यहाँ पे हम नीचे भी एक लोकस ड्रॉ करेंगे पैरेलल टू XY। आप यहाँ पे लिख भी सकते हैं कि ये लोकस है, तो हम यहाँ लिखेंगे लोकस ऑफ क्यू डैश और हम यहाँ लिखेंगे लोकस ऑफ क्यू। तो फाइनली ये ट्रू लेंथ का पॉइंट है, इसके लेफ्ट साइड में यहाँ पे कहीं ना कहीं फ्रंट व्यू का पॉइंट आएगा, ये भी ट्रू लेंथ का पॉइंट है, इसके लेफ्ट साइड में यहाँ कहीं ना कहीं टॉप व्यू का पॉइंट आएगा। तो वो आप कैसे शो करेंगे, देखिए ये अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पहले हमने जो रूल्स बताए थे उसी का यूज करके हम ये शो करेंगे। तो देखिए उसके लिए हमें क्या करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले आप प्रॉपरली चेक करेंगे। ये जो डायग्राम हमने यहाँ बना के रखे हैं, ये डायग्राम के ऊपर आप देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है अब ये स्टेज। हमने आपको रूल बताए थे कि फ्रंट व्यू को रोटेट करेंगे और वर्टिकली नीचे प्रोजेक्ट करेंगे तो नीचे का ट्रू लेंथ बनता है, और उसी के साथ साथ टॉप व्यू को रोटेट करके वर्टिकली ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे तो ऊपर का ट्रू लेंथ मिलता है। क्या बताए थे, फिर से सुनो। फ्रंट व्यू को रोटेट करेंगे, ये देखिए ये फ्रंट व्यू आपको दिखाई दे रहा है A dash B dash. Front view को रोटेट करेंगे, देखिए फ्रंट व्यू को रोटेट करेंगे और वर्टिकली नीचे प्रोजेक्ट करेंगे तो नीचे का ट्रू लेंथ मिलता है। उसी तरह से ये जो टॉप व्यू है AB, top view को अगर आप रोटेट करेंगे और वर्टिकली ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे तो ऊपर का ट्रू लेंथ मिलता है। It means जो अभी हमने बताया टॉप व्यू को रोटेट करेंगे और वर्टिकली ऊपर प्रोजेक्ट करेंगे तो ऊपर का ट्रू लेंथ मिलता है। It means हम टॉप व्यू से ट्रू लेंथ फाइंड आउट कर रहे हैं। तो जब आप टॉप व्यू से ट्रू लेंथ फाइंड आउट कर सकते हैं तो क्या ट्रू लेंथ से टॉप व्यू फाइंड आउट नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। तो वही हमें करना है। हम क्या करेंगे, यहां टॉप व्यू से ट्रू लेंथ फाइंड आउट करने के बजाय हम यहां ट्रू लेंथ से टॉप व्यू फाइंड आउट करेंगे, क्योंकि हमारे पास ऑलरेडी ट्रू लेंथ है। ट्रू लेंथ से टॉप व्यू फाइंड आउट करेंगे, ऊपर वाले ट्रू लेंथ से नीचे का टॉप व्यू फाइंड आउट करेंगे और नीचे वाले ट्रू लेंथ से ऊपर का फ्रंट व्यू फाइंड आउट करेंगे। It means हमने यहां जो किए हैं उसका उल्टा करना है। तो आइए यहां पे ड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम ये जो ट्रू लेंथ का पॉइंट है Q1 dash, देखिए ऊपर ट्रू लेंथ का पॉइंट दिख रहा है आपको Q1 dash, ये Q1 dash से वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां पे ड्रॉ करेंगे। Q1 dash से वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां तक ड्रॉ करो और फिर उतना लेंथ लेके कंपास में P as a centre उसको इधर रोटेट करो तो यहां पे कट जाएगा, तो आपको टॉप व्यू मिल जाएगा। तो ये देखिए हम वो करेंगे। It means हमें उल्टा काम करना है। तो यहां पे सबसे पहले Q1 dash से हमने वर्टिकल प्रोजेक्टर ड्रॉ किए, हम यहां पे एरो भी दे देते हैं आपको समझाने के लिए। देखिए हमने Q1 dash से वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां ड्रॉ किए और अब इतना लेंथ कंपास मिलो, देखिए ये इतना लेंथ कंपास मिलेंगे, P as a centre, ये प्रोजेक्टर से ये प्रोजेक्टर यहां तक जो आया है इसको इधर रोटेट करो और ये लाइन पे कट जाएगा। जहां पे कट जाएगा वहां पे आपको टॉप व्यू का पॉइंट मिल जाएगा। तो आइए वो हम शो करेंगे। तो ये देखिए ये हमने इतना लेंथ कंपास में ले लिए, ये देखिए ये हमने कंपास में ले लिए और अब P as a centre लेके हम ये पॉइंट को, हम ये प्रोजेक्टर जो यहां तक आया है इसको इधर रोटेट करेंगे। तो देखिए इधर हमने रोटेट किए, यहां पे कट गया, ये देखिए यहां पे कट गया, जहां पे कटा वो आपको टॉप व्यू का पॉइंट मिला Q। तो यहां पे हम आपको समझाने के लिए एरो भी दे देते हैं। तो ये देखिए हम इसको इधर रोटेट कर रहे हैं ऐसा। अब टॉप व्यू का पॉइंट मिल गया तो तुरंत उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि टॉप व्यू आपको P से ज्वाइन करना है, तो P और Q आपका टॉप व्यू बन जाएगा। तो ये देखिए ये हमने टॉप व्यू यहाँ पे कंप्लीट कर लिए। हमने इसके ऊपर लिख लेंगे TV, it means top view. तो फाइनली हमें यहाँ टॉप व्यू मिल गया। अब टॉप व्यू ड्रॉ करने के लिए हमने जो किए थे वही हम फ्रंट व्यू ड्रॉ करने के लिए भी कर सकते हैं। तो फ्रंट व्यू के लिए हम क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे ये जो नीचे का ट्रू लेंथ है Q1, वहां से हम वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां तक ड्रॉ कर सकते हैं। ये देखिए ये Q1 से वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां पे ड्रॉ कर सकते हैं और यहां तक ड्रॉ होने के बाद उसको रोटेट इधर करेंगे। It means हमें ये करना है। ये देखिए ये जो ट्रू लेंथ है यहां से वर्टिकल प्रोजेक्टर यहां तक ड्रॉ करके उसको उल्टा इधर रोटेट करना है, तो आपको ऊपर फ्रंट व्यू मिलेगा। लेकिन अगर आपको वो भी नहीं करना है तो उसके लिए एक और ऑप्शन है।
फ्रंट व्यू ड्रॉ करने के लिए आपके पास एक और ऑप्शन है, वो क्या है? उसके लिए हमने एक रूल बताए थे, रूल नंबर 1। हमने आपको रूल बताए थे कि फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में होते हैं। फ्रंट व्यू के पॉइंट्स और टॉप व्यू के पॉइंट, ये फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स हमेशा एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में होते हैं। जैसा कि P dash और P एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में है, ये फ्रंट व्यू का पॉइंट, ये टॉप व्यू का पॉइंट। उसी तरह से Q dash जो यहां मिलेगा, Q dash और Q ये भी एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में होंगे। तो हम क्या करेंगे, ये Q से सीधा सीधा एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। It means हम एक प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे परपेंडिकुलर टू XY। Q से ये जो नीचे का पॉइंट है Q, top view का पॉइंट, यहां से अगर आप एक वर्टिकल प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे तो यहां पे जहां कट जाएगा वहां आपको फ्रंट व्यू का पॉइंट मिल जाएगा। ये देखिए यहां पे भी रूल वही है, जैसा A dash और A front view top view का पॉइंट एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में है, उसी तरह से B dash और B front view top view का पॉइंट एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में है। ये सिर्फ फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स के लिए ही होता है, ट्रू लेंथ के पॉइंट के लिए ये रूल नहीं है। ट्रू लेंथ के ये जो पॉइंट्स है, ट्रू लेंथ के पॉइंट ये कहीं पे भी हो सकता है। ट्रू लेंथ के पॉइंट एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में होते हैं ऐसा हमने नहीं बताया। फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स ही सिर्फ एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में होते हैं। ये देखिए फ्रंट व्यू टॉप व्यू के पॉइंट्स आपको एक वर्टिकल स्ट्रेट लाइन में दिख जाएंगे। तो चलो हम वही करेंगे। तो हम यहाँ पे Q से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ करेंगे, it means एक प्रोजेक्टर ड्रॉ करेंगे एग्जैक्टली परपेंडिकुलर टू XY, और प्रोजेक्टर ऑफ फ्रेंड बनाएंगे और ऊपर के लोकस वाली लाइन पे जहां पे कट जाएगा, देखिए ऊपर के लोकस वाली लाइन पे अभी कट जाएगा, तो वहां पे आपको फ्रंट व्यू का पॉइंट मिल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे कट गया, तो यहाँ पे आपको फ्रंट व्यू का पॉइंट मिल गया। तो आप इसको पॉइंट को नाम देंगे फ्रंट व्यू का point, that is Q dash, और उसको P dash से हम ज्वाइन करेंगे तो हमें फाइनली यहाँ फ्रंट व्यू का लेंथ यहाँ मिल जाएगा। तो ये देखिए ये हम इसको P dash से हम ज्वाइन करेंगे, ये देखिए फ्रंट व्यू का लेंथ हमें मिल गया। और अब हम इसके ऊपर लिख लेंगे FV, it means front view. तो फाइनली फ्रंट व्यू हमें मिल गया, टॉप व्यू भी हमें मिल गया, और रिजल्ट हम यहाँ पे लिख लेंगे। रिजल्ट हमेशा राइट साइड में नीचे में ऐसा लिखना होता है। रिजल्ट में जो कुछ भी फाइंड आउट करना है वो आपको क्वेश्चन में वैसे लिखा नहीं था कि कुछ फाइंड आउट करो, फिर भी आपको अगर कुछ फाइंड आउट करना है तो आप यहाँ पे टॉप व्यू का लेंथ और फ्रंट व्यू का लेंथ लिख सकते हैं। आप चाहे तो अल्फा लिख सकते हैं, आप चाहे तो बीटा लिख सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम में नहीं दिया है वो आप रिजल्ट में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली ये प्रॉब्लम यहाँ पे कंप्लीट हो गया। ये प्रॉब्लम आप अपने ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करिए और जो भी रिजल्ट है वो आप लिखिए। इसके आने वाले वीडियोस में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे। इसके पहले हमने इसके दो प्रॉब्लम्स कवर किए थे, वो भी आप लोग स्टडी करिए। उसके साथ साथ और भी नंबर ऑफ टॉपिक्स हमने engineering drawing से रिलेटेड कवर किए थे। तो अगर आपने इसके पहले के वो सभी प्रॉब्लम्स और सभी टॉपिक्स अगर नहीं स्टडी किए हैं तो आज की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां पे आपको इसके पहले के सभी टॉपिक्स के प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। वो लिंक पे क्लिक करके आप आसानी से इसके पहले के सभी वीडियोस देख सकते हैं। आपको अगर आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स जिनको इसकी जरूरत है आप उनके साथ इसको शेयर करिए। कुछ डाउट्स है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और आपने अगर अभी भी अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब करिए ताकि इसी तरह के यूजफुल वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.